अस्सलाम वालेकुम five class, how are you? Are you fine? Five class, आज से हमारे लेक्चर स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। आप लोग फोर से फाइव में आए हैं तो कुछ न्यू चीज़ें हैं आप लोगों के लिए जो आप लोग पढ़ेंगे, देखेंगे। तो साइंस का आप लोगों का जो लेक्चर है चैप्टर नंबर 1 से हम लोग स्टार्ट करेंगे। यूनिट नंबर 1 है क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग थिंग्स। सबसे पहले तो आप लोग एक बात को अपने माइंड में बिठा लें कि जो आपको डेली का वर्क दिया जाएगा वो आप लोग साथ-साथ डेली बेसिस पे अपना वर्क कंप्लीट करेंगे, राइट करेंगे, लर्न करेंगे, उसे अच्छी तरह आप सारा याद करेंगे। लेक्चर्स आप लोगों ने जो लिखने हैं वो सबसे पहले आप ऊपर डेट मेंशन करेंगे, डे मेंशन करेंगे, लेक्चर 1 लिखेंगे, चैप्टर का नेम लिखेंगे, जो चैप्टर का नेम होगा वो लेक्चर में लिखेंगे, देन आप लोग जो वर्क होगा वो स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अगर अकॉर्डिंग टू लेक्चर्स वर्क ना हुआ तो ये आप लोगों के लिए गुड नहीं होगा, ठीक है। आप लोग साथ-साथ ये सारा वर्क करेंगे और जैसे मैं बता रही हूँ वैसे आप लोग वर्क करेंगे। साइंस आप लोग 4 वाला आप लोगों का यहाँ पे बिल्कुल कोई भी ऐसा कंसेप्ट 4 वाला नहीं होगा। डिफरेंट बुक्स हैं, डिफरेंट आप लोगों को चीज़ें मिलेंगी पढ़ने को, तो इसके अकॉर्डिंग आप लोगों ने ये सारा अपना मैनेज करना है। क्लियर? अब हम लोग आते हैं अपने लेक्चर्स की तरफ। तो यूनिट 1 है हमारा साइंस का, क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग थिंग्स है। जानदारों की जमात बंदी, जानदारों को क्लासीफाई करना, उन्हें तकसीम करना, उनकी एक जमात बनाना। जैसे आप लोगों की क्लासेस बनी हुई हैं, आप लोग 5 में हो तो आप लोगों को 5 क्लास की एक क्लास बना दी गई है, जो 4 क्लास है उनकी 4 क्लास बना दी गई है। इसी तरह 6 7 की क्लासेस को डिवाइड कर दिया गया है, उनकी क्लासिफिकेशन की गई है। ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है कि 3 का बच्चा 4 में बिठाया हुआ है या 4 क्लास का 5 में बिठाया हुआ है या 5 का 6 में, ठीक है, नहीं ना। तो एक उनकी आप लोगों की जैसे क्लासेस हैं, आप लोगों के सारे एक क्लास की बिना पर आप लोगों को ग्रुप बनाए गए हैं, एक क्लास बनाई गई है। इसी तरह इसमें लिविंग थिंग्स की, जानदारों की क्लासिफिकेशन भी ऐसे ही है कि जानदारों को things into groups on the basis of similarities, उनकी खसूसियात की बिना पर, उनकी, उनमें जो मुश्तरका कुछ चीज़ें हैं उनकी बिना पर उनको क्लासीफाई किया गया है, उनकी डिफरेंट किस्म की जमात बंदी की गई है। इस चैप्टर में हम लोग ये पढ़ेंगे, जैसे कि आप लोगों को इस पैराग्राफ में एग्जांपल्स दी गई हैं, जैसे कि डिफरेंट किस्म की बुक्स हैं, इस्लामियात की बुक है, इस्लामिक स्टडी की है, साइंस की है, इंग्लिश की है, मैथ्स की है, तो उन ग्रु-, बुक्स का एक ग्रुप बनाया गया है। इसी तरह आप लोगों की ये डिफरेंट चीज़ें हैं, जैसे कि स्पून है, उसके बाद आप लोगों का पॉकेट नाइफ़ है, तो उनका एक ग्रुप बना दिया। फ्रूट्स में आ जाता है, फ्रूट्स में, अ, फ्रूट्स में एप्पल है, बनाना है, उसके बाद कोई भी फ्रूट ले ले तो उनकी फ्रूट्स की एक क्लास बना दी गई है। फ्रूट में हम लोग, अ, फ्रूट्स में हम लोग वेजिटेबल्स को ऐड नहीं करेंगे। इसी तरह बुक्स में हम लोग फ्रूट्स को नहीं रख सकेंगे सिमिलैरिटीज़ की बिना पर, ठीक है, चीज़ों की सिमिलैरिटीज़ की बिना पर, उनकी खसूसियात की बिना पर, उनकी एक जैसी बेसिस की बन-, बिना पर इनकी एक ग्रुप बनाया गया, उसे कहते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग थिंग्स।